Hello guys, this is Arti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good morning, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करके कंफर्म कीजिए बच्चा कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। कंफर्म कीजिए बच्चा कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। तो आज की क्लास का एक बहुत ही प्यारा सा मोटिवेशनल थॉट बच्चा कि थोड़ा डूबूंगा मगर मैं फिर तैर कर आऊंगा, थोड़ा डूबूंगा मगर मैं फिर तैर कर आऊंगा, ए जिंदगी तू देख मैं फिर जीत जाऊंगा। यानी कि देखो सिंपल सी बात है, ups and down is a part of life. अगर आप ये सोचो कि हमेशा आपकी लाइफ में खुशियां रहेंगी वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अगर आप ये सोचो कि हमेशा आपकी लाइफ में दुख ही रहेगा वो भी पॉसिबल नहीं है। आपको याद है एक बार श्री कृष्ण से अर्जुन पूछते हैं कि भगवान कुछ ऐसी लाइन बोलो जिसको मैं यदि दुख में पढ़ूं तो खुश हो जाऊं और यदि खुशी में पढ़ूं तो दुखी हो जाऊं। तो पता है उन्होंने क्या कहा था कि यह समय भी गुजर जाएगा। एक ही चीज है हमारी लाइफ में जो स्थिर नहीं है और वो क्या है बच्चा? समय। किसी के लिए ना रुका है ना रुकेगा। अच्छा आया है बुरा भी आएगा और बुरा आया है तो अच्छा भी आएगा। चलिए बच्चा अपनी क्लास की एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ में हम लोग शुरुआत करते हैं। और आप लोगों को यदि मेरी क्लास अच्छी लगती है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे नाम के साथ में आपको लिंक मिलेगा। सो बच्चा आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। ओके ओके, चलो आज आपका चैप्टर क्या है बच्चा? बेसिकली ब्लड है ना। ब्लड का यदि मैं आपसे मेन काम पूछूं, यदि मैं आपसे रुधिर का मेन काम पूछूं तो बच्चा रुधिर का आपका मेन काम क्या होता है कि ये ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है। ये क्या करता है बच्चा? हमारे शरीर में ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। आज की क्लास का पहला क्वेश्चन आपका क्या है कि हमारे शरीर के अंदर देखो, जब आपको कभी चोट लगती है, जब आपको बच्चा कभी चोट लगती है कि थोड़ी देर के बाद में ही खून रुकना शुरू हो जाता है, है ना, खून का थक्का थक्का बन जाता है। चलो चोट ना लगी हो भाई, पिंपल सबको हुआ होगा, है ना, पिंपल सबको होता है। जब आप लोगों का वो पिंपल आप लोग उसको फोड़ते हो तो उसमें से थोड़ा सा पस बाहर बाहर निकलता है, म्यूकस बाहर निकलता है, उसमें से आपका थोड़ा सा है ना पस बाहर निकलता है। फिर उसके बाद उसके थोड़ी देर बाद क्या होता है, आपका वहां पर एक हल्का सा क्लोट बन जाता है, ठीक है, हाँ जी, थोड़ा सा क्या होता है बच्चा, आपका क्लोट बन जाता है। तो बेसिकली जब वो आपका क्लोट बनता है तो वो क्यों बनता है, है ना, क्योंकि हमारे खून के अंदर ऐसे बहुत सारे फैक्टर होते हैं, कारक होते हैं जो खून का थक्का जमाने में मदद करते हैं। लेकिन हमारे शरीर के अंदर खून क्यों नहीं जमता, हमारे शरीर के अंदर आपका खून क्यों नहीं जमता? आप सबसे रिक्वेस्ट है कि बच्चा प्लीज सारे बच्चे आंसर करने की कोशिश करेंगे। <clears throat> कभी आपने सोचा कि ऐसा हमारे ब्लड के अंदर क्या पाया जाता है जो हमारे शरीर के अंदर खून नहीं जमता? तो क्या पाया जाता है बच्चा? आपका हेपेरिन पाया जाता है, ठीक है। हेपेरिन जो होता है ये हमारे शरीर के अंदर खून नहीं जमने देता है। जिन लोगों में हेपेरिन की कमी होती है उनको हिरोडिन के इंजेक्शंस लगाए जाते हैं, जिससे कि ताकि शरीर के अंदर खून का क्लोट ना बने, क्योंकि यदि शरीर के अंदर खून का क्लोट बनेगा तो ऑक्सीजन सप्लाई आपके शरीर में रुक जाएगा और जिससे आपकी इंस्टेंट मृत्यु भी हो सकती है।
ये जो बच्चा आपका हिरुडिन है ये हमको कहाँ से मिलता है? सलाइवा ऑफ लीच से, ठीक है, सलाइवा ऑफ लीच से, यानी कि आपको लीच जो होती है उसकी लार से ही आपको प्राप्त होता है, ठीक है, उसकी लार से बच्चा ये आपको प्राप्त होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं जरा एक बार। Haemoglobin contains the metal, haemoglobin के अंदर इनमें से कौन सा धातु पाया जाता है? हीमोग्लोबिन के अंदर इनमें से आपका कौन सा धातु पाया जाता है बताइए। आपस में बात नहीं करेंगे आप लोग, सिर्फ एबीसीडी में आंसर करेंगे। बताइए, haemoglobin contains the metal, haemoglobin के अंदर इनमें से कौन सा धातु पाया जाता है बताइए। तो हीमोग्लोबिन के अंदर आपका कौन सा धातु पाया जाता है बच्चा? आपका आयरन पाया जाता है, आपका लोहा पाया जाता है। The pH of human blood, मानव रक्त का पीएच कितना होता है? पीएच क्या है आपका? पीएच बेसिकली आपका जिससे हम किसी भी कंपाउंड का एसिडिक और बेसिक नेचर का पता करते हैं, जिसकी खोज की थी, पीएच स्केल की खोज की थी बेसिकली आपके सोरेनसन साहब ने। तो आपसे पूछा गया है कि ह्यूमन ब्लड जो है वो नेचर में एसिडिक होता है या बेसिक होता है, वो नेचर में अम्लीय होता है या क्षारीय होता है। तो इसकी पीएच होती है 7.4, इसकी पीएच होती है 7.4, यानी नेचर में कैसा हो गया? बेसिक, क्योंकि हर वो कंपाउंड जिसकी पीएच 7 से अबव होती है उनका नेचर कैसा होता है आपका? बेसिक होता है। चलिए, निम्न में से कौन सा एंजाइम रक्त के जमावट में सहायक है बताइए, फटाफट आंसर करेंगे। निम्न में से कौन सा एंजाइम रक्त के जमावट में सहायक है, यानी कि इनमें से कौन सा एंजाइम है जो हमारे शरीर में खून का थक्का जमाने में मदद कर सकता है, बताइए जी। बिल्कुल बच्चा, पेप्सिन जो एंजाइम है ये बच्चा हमारे शरीर में खून का थक्का जमाने में मदद कर सकता है। किस कशेरुकी में ऑक्सीजन ऑक्सीजन युक्त और ऑक्सीजन रहित, यानी ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड इनमें से किस बेसिकली वर्टिब्री या एनिमल के अंदर या किस फाइलम के अंदर आपके मिक्स होते रहते हैं, बताइए। मैम फॉर्मूला के ऊपर एक वीडियो बनाओ प्लीज, ठीक है, मतलब you want to से कि फिजिक्स के जितने फॉर्मूला है उनको सारे सबको एक वीडियो में कवर कर दूं, ठीक है। चलिए देखो, मछली के अंदर कितने चैम्बर का हार्ट होता है? दो। एम्फीबियंस में तीन, बर्ड्स में चार, मैमल्स में चार। तो यहाँ पर बच्चा ये जो आपका एम्फीबियंस है, ये जो बच्चा आपके एम्फीबियंस है, इनमें क्या होता है आपके दो ओरेकल होते हैं और एक वेंट्रिकल होता है। तो यहाँ पर बच्चा आपका ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आपस में मिक्स होता रहता है। चलिए, The term R H factor refers to, simple question है कि आर एच की फुल फॉर्म कितनी है, बताइए। सिंपल बिल्कुल एकदम बेसिक क्वेश्चन है कि what is the full form of R H, what is the full form of R H. बेटा वैकेंसी बहुत ही जल्दी आपको देखने को मिलेगी, बहुत ज़्यादा लंबा समय नहीं है। अब देखो ऐसे हम डिस्क्लोज तो नहीं कर सकते हैं, बट लेकिन हाँ बहुत ज़्यादा लंबा समय नहीं है, ये बात सच है। What is the full form of R H, rhesus factor. यही वो फैक्टर होता है जिससे हमें ये पता लगता है कि आपका ब्लड पॉजिटिव है या आपका ब्लड नेगेटिव है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं जरा एक बार। अगला क्वेश्चन क्या रहेगा, किसी भी एडल्ट मेल के अंदर आरबीसी की संख्या कितनी होती है? किसी भी अडल्ट मेल के अंदर आरबीसी की संख्या कितनी होती है बताइए। किसी भी अडल्ट मेल के अंदर आरबीसी की संख्या कितनी होती है? तो कितनी होती है बच्चा आपकी पांच मिलियन, और फीमेल में होती है साढ़े चार मिलियन। फीमेल में कितनी होती है? साढ़े चार million. Which is the anticoagulant substance in blood, रक्त में एंटीकोगुलेंट पदार्थ इनमें से कौन सा है? रक्त में एंटीकोगुलेंट पदार्थ इनमें से कौन सा है? रक्त में एंटीकोगुलेंट पदार्थ इनमें से कौन सा है? यानी कि वो पदार्थ जो खून का थक्का बनने नहीं देता, वो पदार्थ इनमें से कौन सा है जो खून का थक्का बनने नहीं देता, बताइए। तो क्या बच्चा आपका फिब्रिनोजन, हीमोग्लोबिन और इम्यूनोग्लोबिन, ये तीनों आपके खून के अंदर पाए जाने वाले प्रोटीन हैं। हमारे ब्लड के अंदर fibrin, fibrinogen, thrombin, prothrombin, immunoglobulin, haemoglobin, ये बच्चा कुछ कारक पाए जाते हैं जो खून का थक्का जमाने में मदद करते हैं। तो यहाँ पर जो आपको तीन ऑप्शन दिए हैं, तीनों के तीनों ही आपके ब्लड क्लोटिंग में मदद करते हैं। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? नन ऑफ the above. क्या बच्चा आपका नन ऑफ the above. मानव रक्त का लाल रंग किसके कारण होता है? मानव रक्त का लाल रंग इनमें से किसके कारण होता है? मानव रक्त का लाल रंग इनमें से किसके कारण होता है? आप सबको पता है हीमोग्लोबिन, है ना। हम सबने यही याद किया है कि मैम हमारे खून का रंग कैसा होता है? लाल। किसके कारण? आरबीसी के कारण। आरबीसी में क्या पाया जाता है जिसके कारण खून का रंग लाल होता है? तो आप लोग सिंपल सा आंसर करते हो कि मैम उसके अंदर आपका क्या पाया जाता है? हीमोग्लोबिन। तो यानी मैं आपसे ये कह सकती हूँ कि हीमोग्लोबिन के कारण आपके ब्लड का कलर रेड होता है। नहीं, हीमोग्लोबिन का तो कलर रेड होता ही नहीं है, ये तो आपका बैंगनी रंग का होता है, ये आपका पर्पल कलर का होता है। तो फिर आप लोग कैसे कह सकते हो कि हीमोग्लोबिन के कारण आपके ब्लड का कलर रेड होता है, बताइए।
<clears throat> जब इसका कलर खुद का बैंगनी है तो फिर ये कैसे खून को लाल कर सकता है, बताइए। किसी का सही आंसर आया जो पहले पढ़े हुए बच्चे हैं? हाँ जी, देखो बच्चा, हीमोग्लोबिन जो है बेसिकली आपका दो, हीमोग्लोबिन जो है बच्चा ये बेसिकली आपका दो चीजों से मिलकर बना है, हीमो एंड ग्लोबिन। हीमो का मतलब क्या होता है आपका आयरन, और आयरन भी किस फॉर्म में पाया जाता है, फेरस की फॉर्म में। किस फॉर्म में, फेरस की फॉर्म में। और ग्लोबिन जो है बच्चा, ग्लोबिन का मतलब क्या होता है आपका, ये एक प्रोटीन है, ये आपका एक प्रोटीन है, ठीक है। यहां पर ये जो आपका आयरन पाया जाता है, आपने देखा है जब आप लोहे को थोड़े समय तक खुला छोड़ देते हो बाहर हवा में तो उसमें जंग लगना शुरू हो जाता है, और जंग लगने के बाद जो लोहे का कलर होता है वो रेडिश ब्राउन होना शुरू हो जाता है। उसका एक रीजन है कि जब जब आपका आयरन के साथ में ऑक्सीजन इन्वॉल्व होगा, जैसे जैसे इसमें आपका ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ती जाएगी, ये पहले रेडिश पिंक होगा, फिर उसके बाद में फाइनली रेड कलर में आपका बदल जाता है। तो हीमोग्लोबिन में जो आयरन पाया जाता है और हमारे शरीर में जो आयरन के साथ में जाकर ऑक्सीजन मिलती है, इसके कारण हमारे शरीर में खून का रंग आपका लाल होता है। तो एग्जैक्ट रीजन आज तुम्हें पता लगा होगा। रक्त वाहिकाओं से, यानी कि यहाँ पर यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि यदि आपके ब्लड के अंदर जो फ्लूइड पार्ट होता है उससे यदि कोप्यूसेल्स को यानी ब्लड सेल्स को माइनस कर दें, यदि ब्लड के अंदर से मैं ब्लड सेल्स को माइनस कर दूं तो रिमेनिंग पार्ट क्या होगा, तो रिमेनिंग पार्ट क्या होगा? बिल्कुल भाई सिंपल सी बात है, ब्लड के अंदर क्या पाया जाता है, प्लाज्मा, जो कि एक लिक्विड पार्ट है, और ये क्या है बच्चा, इसका आपका एक सॉलिड पार्ट है, ये आपका एक इसका सॉलिड पार्ट है, ठीक है। तो बच्चा सिंपल सी बात है, ब्लड के अंदर से जब ब्लड सेल्स को आप माइनस कर दोगे तो आपका क्या बचेगा, प्लाज्मा बनेगा। और देखो अगर आप इस प्लाज्मा के अंदर से या ब्लड के अंदर से वो सारे के सारे कारक माइनस कर दो जो ब्लड क्लोटिंग के फैक्टर है, यानी आप यदि ब्लड के अंदर से सारे के सारे क्लोटिंग फैक्टर माइनस कर दो, सारे के सारे यदि आप क्लोटिंग फैक्टर माइनस कर दो तो वो हिस्सा, खून का वो हिस्सा जो कभी नहीं जमता आपका क्या कहलाता है, सीरम कहलाता है। आपका क्या कहलाता है बच्चा, सीरम कहलाता है, ठीक है। तो दोनों क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिए हैं।
आगे बढ़ते हैं। बहुत ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं साइज में बढ़ेंगी, साइज में घटेंगी, नंबर में बढ़ेंगी या डिक्रीज इन नंबर, नंबर में घटेंगी। बहुत ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं, हाँ जी, तो increase in number, increase in number, ठीक है, इसमें क्या होता है, ऊंचाई पर जाने पर संख्या में वृद्धि होगी। Which are the blood corpuscles that help to build up resistance against disease? हमारे शरीर के अंदर वो कौन सी ब्लड सेल्स हैं जो बीमारियों से लड़ने में हमारे शरीर की मदद करती हैं, जो बीमारियों से लड़ने में हमारे शरीर की मदद करती हैं, बताइए। तो हमारे शरीर में वो कौन सी है बच्चा? ल्यूकोसाइट। ल्यूकोसाइट किसका नाम है? डब्ल्यूबीसी का। व्हाइट ब्लड सेल्स, श्वेत रुधिर कोशिकाओं का ही दूसरा नाम होता है ल्यूकोसाइट। इसीलिए बोलती हूँ science में इंग्लिश टर्म याद करना मैंडेटरी है। आपके एग्जामिनर ने ल्यूकोसाइट को हिंदी में ल्यूकोसाइट लिखा है, यहाँ पर श्वेत रुधिर कोशिकाएं नहीं लिखा है, इसीलिए science में थोड़ी थोड़ी हिंदी टर्म्स बच्चा आपको याद करनी होंगी। The red blood cells are produced by, लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण किसके द्वारा होता है? लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण किसके द्वारा होता है, बताइए। The red blood cells are produced by, लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? हमारे शरीर में जो आपकी बोन है, ये जो बच्चा हमारे शरीर में बेसिकली आपकी बोन है, यहाँ पर बच्चा आपके दो तरह के बोन मैरो होते हैं, येलो बोन मैरो और रेड बोन मैरो, और रेड बोन मैरो, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चा इस रेड बोन मैरो के अंदर किसका, ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन होता है, किसका, ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन होता है, ओके, किसका बच्चा, ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन होता है, यानी कि आपकी रुधिर कोशिकाओं का फॉर्मेशन होता है। निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक का एक उदाहरण है? निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक का एक उदाहरण है? इनमें से कौन सा आपका ऊतक का एक उदाहरण है?
बताइए। तो देखो सिंपल सी बात है, हमारे शरीर की यूनिट क्या है? What is the unit of our body is cell. ठीक है बच्चा, कोशिका है। हमारे शरीर की यूनिट क्या है? आपकी कोशिका। ग्रुप ऑफ सेल्स से मिलकर आपका क्या बनता है? टिश्यू बनता है, यानी कि ऊतक बनता है। और टिश्यू से मिलकर आपके क्या बनते हैं? ग्रुप ऑफ टिश्यू मिलकर आपका क्या बनाएंगे? ऑर्गन बनाएंगे। और ऑर्गन से मिलकर आपका बनता है ऑर्गन सिस्टम, और ऑर्गन सिस्टम से मिलकर हमारा ये शरीर बनता है। तो सिंपल सी बात है, क्या कभी आपने ये पढ़ा है कि इस टाइप के टिश्यूज आपके ब्लड के अंदर पाए जाते हैं? मैंने हमेशा आपको बताया कि ब्लड के अंदर क्या पाया जाता है? प्लाज्मा एंड ब्लड सेल्स, है ना, आपकी रुधिर कोशिकाएं पाई जाती हैं। तो ग्रुप ऑफ कोशिकाओं को हम लोग आपका, यानी कि आपका बेसिकली कोशिकाओं के समूह को क्या कहते हैं? ऊतक कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चा? ग्रुप ऑफ सेल्स को हम लोग क्या बोलते हैं? आपका टिश्यू बोलते हैं। तो blood is not a organ, blood is not a organ, blood is a tissue. ये जो बच्चा आपका रुधिर है ये बेसिकली <clears throat> क्या है? आपका ऊतक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हीमोग्लोबिन का एक महत्वपूर्ण घटक है। हीमोग्लोबिन इनमें से किसके अंदर पाया जाता है? बताइए जी। सबसे लंबी सेल हमारे शरीर की न्यूरॉन्स होते हैं जो हमारे ब्रेन के अंदर पाए जाते हैं। बताइए हीमोग्लोबिन का एक महत्वपूर्ण घटक इनमें से कौन सा है, या हीमोग्लोबिन इनमें से किसके अंदर पाया जाता है? रेड ब्लड सेल्स के अंदर पाया जाता है, आरबीसी के अंदर। Metal present in blood is, metal present in blood is, हमारे ब्लड के अंदर इनमें से कौन सा मेटल पाया जाता है? ठीक है, क्या बच्चा देखो सिंपल सी बात है, एक बात सुनो आप लोग ना जो अलग अलग एग्जाम के बारे में पूछते हो मैम इस एग्जाम के लिए कर सकते हैं, बेटा जितने भी आपके वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं उन सब के लिए कॉमन सिलेबस होता है, है ना। आपका सिलेबस अलग अलग नहीं होता, आपका एक कॉमन सिलेबस होता है। तो आप किसी भी वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम को अगर अपीयर करते हैं तो आप उनमें से किसी भी एग्जाम के लिए ये क्लास ले सकते हैं। आप जो अलग अलग कमेंट कर रहे हैं ना कि मैम इस एग्जाम के लिए, आर्मी के लिए, इसके लिए, उसके लिए, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। science का एक कॉमन सिलेबस है, बेसिक चीजें मैं आपको कराती हूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर पर्पज मेरा वही होता है कि एक पहले देखो ऐसा नहीं है कि सारे बच्चे पुराने होते हैं, हर एक क्लास में हमसे कुछ नए बच्चे जुड़ते हैं और जो नया बच्चा जुड़ा है वो क्लास में इस उम्मीद को लेकर जुड़ा है कि उसे बिल्कुल जीरो से चीजों को सिखाना है, और जो बच्चे पुराने हैं उनका रिविजन होता है।
है ना। तो सिंपल सी बात है, बिल्कुल बेसिक से ही बच्चा आपको चीजों को सिखाया जाता है, तो टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा एक कोल्ड ब्लडेड एनिमल है? इनमें से कौन सा आपका एक कोल्ड ब्लडेड एनिमल है बताइए। इनमें से कौन सा बच्चा आपका एक कोल्ड ब्लडेड एनिमल है? टोर्टोइज। कौन है बच्चा? टोर्टोइज है। इनमें से कौन सा आपका एक वार्म ब्लडेड एनिमल है? इनमें से कौन सा आपका एक वार्म ब्लडेड एनिमल है बताइए। इनमें से कौन सा आपका एक वार्म ब्लडेड एनिमल है? तो क्या है बच्चा? बैट यानी चमगादड़ जो है एक वार्म ब्लडेड एनिमल है। मनुष्य का सामान्य रक्त शर्करा स्तर कितना होता है? यानी कि हमारे शरीर के अंदर किसी भी हेल्दी पर्सन के अंदर, किसी भी हेल्दी पर्सन के अंदर आपका ग्लूकोज लेवल, ब्लड के अंदर ग्लूकोज लेवल कितना होता है बताइए। किसी भी हेल्दी पर्सन का ग्लूकोज लेवल कितना होता है? ये तो इजी क्वेश्चन है यार, आप लोग बता सकते हो। ठीक है, कितना होता है बच्चा ये आपका बेसिकली 120 से 150 तक, 120 से 150 mg पर डेसीलीटर। इससे यदि ऊपर आपका जाता है, मान लिया 180 से ऊपर चला गया तो डॉक्टर क्या बोलेगा, मीठी चीजें थोड़ी कम खाइए। 200 के ऊपर चलाया जाएगा डॉक्टर बोलेगा चाय भी अब आपको फीकी पीनी है, है ना। यानी कि जिन लोगों को डायबिटीज होती है, जो मधुमेह रोग होता है, ठीक है, डायबिटीज की भी यदि मैं आपसे बात करूं तो बेटा डायबिटीज आपकी दो तरह की होती है, एक टाइप वन और एक टाइप टू। जिनमें से टाइप टू जो होती है वो हमारे शरीर में बेसिकली ब्लड शुगर लेवल की वजह से होती है, या उम्र दराज लोगों को जो आपकी डायबिटीज होती है वो टाइप टू होती है। और टाइप वन में जो होता है बच्चा, टाइप वन आपकी जुवेनाइल होती है, यानी कि वो बच्चे को माँ के गर्भ से ही प्राप्त होती है। ओके, तो अगर आपका 180 या 200 के ऊपर चला जाएगा डॉक्टर बोल देगा भैया परमानेंट मीठी चीजें छोड़ दीजिए। मनुष्य में प्रति 100 मिलीलीटर रक्त में सामान्य खाली पेट रक्त शर्करा स्तर कितना होता है? अगर किसी को डायबिटीज है तो आपने एक चीज नोटिस किया होगा, डॉक्टर उसको दो बार बेसिकली शुगर को चेक करने के लिए बुलाता है, एक बिना खाना खाए यानी खाली पेट और दूसरा खाना खाने के बाद। क्योंकि जो हम खाना खाते हैं उसमें कार्बोहाइड्रेट होता है और कार्बोहाइड्रेट आपके शरीर में जाने के बाद में आपके शुगर लेवल को इंक्रीज करता है। क्लियर? तो खाली पेट किसी हेल्दी पर्सन का जो शुगर है वो कितना होना चाहिए? वो होना चाहिए बच्चा आपका 80 से 100। वो कितना होना चाहिए? 80 से 100 होना चाहिए आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं। रक्तचाप को मापने के लिए इनमें से किस इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल किया जाता है? रक्तचाप को मापने के लिए इनमें से किस इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल किया जाता है?
बताइए। ब्लड प्रेशर को मेजर करने के लिए हम इनमें से किसका इस्तेमाल करते हैं? स्फैग्मोमैमोमीटर, ठीक है। और स्पायरोमीटर से हम लोग श्वसन मापी से क्या नापते हैं आपका बेसिकली रेस्पिरेशन रेट, यानी सांस लेने की दर। बैरोमीटर से हम लोग क्या नापते हैं आपका दाब, ठीक है। और उसके बाद में रुधिर कोशिका मापी से मतलब क्या है कि भैया हमारे ब्लड के अंदर कितना ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन हो रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आपका नेक्स्ट देखते हैं। Hypertension is the term use for. Hypertension इनमें से किस चीज के लिए इस्तेमाल किया जाता है? हार्ट रेट इंक्रीज हो जाए तो क्या हम ये बोलेंगे हाइपरटेंशन है, या फिर ब्लड प्रेशर के लिए? देखो सिंपल सी बात है, यदि आपका ब्लड प्रेशर इंक्रीज होता है तो हम लोग क्या बोलते हैं? हाइपरटेंशन। क्या बोलते हैं कि भैया ब्लड प्रेशर आपका बढ़ गया, ठीक है। और अगर हाइपोटेंशन, हाइपो शब्द का मतलब होता है किसी चीज में बेसिकली आपका डिक्रीमेंट, यानी किसी चीज में यदि आपका कोई चीज घटती है तो हम उसको हाइपो शब्द का आपको इस्तेमाल होता हुआ दिखेगा। और यदि कहीं पर हाइपर शब्द का इस्तेमाल होता हुआ दिख रहा है तो उसका मतलब होता है कि किसी चीज में आपकी वृद्धि हो रही है। अब देखो बच्चा, पिछले छह महीने से वैकेंसी लेट है तो सबके लिए लेट है, तुम्हारे लिए कोई अलग से नहीं है। पिछले छह महीने से बच्चे मुझसे कनेक्टेड हैं जो रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोग भी यदि उन्हीं की तरह बच्चा अपनी रेलवे की तैयारी करना चाहते हैं तो सिंपल सा एक ही प्रोसीजर है। आप लोगों को अपने फोन में इंटरनेट पर गूगल पर डालना है अड्डा 247। क्या डालोगे? अड्डा 247। यहाँ पर आपको अलग अलग सेक्शन बने हुए दिखाई देंगे जिसमें से आपको गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स को सेलेक्ट करना है। वहां पर जाकर बच्चा आप लोग रेलवे सेलेक्ट करेंगे। ये लेटेस्ट हमारे कुछ बैच हैं जो आपके रेलवे के आए हैं, but it may be possible कि इन बैच में मैं आपको ना पढ़ा रही हूँ बिकॉज बहुत ज़्यादा क्लासेस होती है, हो जाएंगी तो आपका कोई दूसरे टीचर आपको यहाँ पर पढ़ाएंगे। लेकिन हाँ, ये जो रेलवे का महापैक है जिस पर आपकी डबल वैलिडिटी ऑन है, यदि आप लोग बच्चा इसको परचेज करते हैं तो यहाँ पर बच्चा आपको मैं डेफिनेटली आपकी क्लासेस, मेरी क्लासेस आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, ठीक है। एक कूपन कोड आप लोगों को यहाँ पर लगाना है वाई चार सौ छियालीस, और आप जैसे ही इसको अप्लाई करोगे तो मात्र एक हजार रुपए में दो साल के लिए, अब 2025 तक तो डिले नहीं होने वाली है आपकी वैकेंसी, ये आपको भी पता है, है ना। तो ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है कि दो साल के लिए ALP technician, आरपीएफ, ठीक है, आपके जितनी भी रेलवे में वैकेंसी निकलने वाली है उन सब के वीडियो कोर्स, आपकी ई बुक्स, आपकी टेस्ट सीरीज, वो सब बच्चा आपको यहाँ पर मिल सकती हैं। बस कूपन कोड आप लोग याद रखेंगे वाई चार सौ छियालीस मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए, ओके। और महापैक ही आपका बेस्ट होता है, मेरे पुराने बैचेस भी मिलेंगे और आने वाले बैचेस भी मिलेंगे। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।